वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
राम राम भाइयों, नमस्कार। तो हम लोग आ गए हिस्ट्री का सेकंड लेक्चर है ये। आज इसमें मैं पूरे ऋग्वैदिक को ख़त्म कर दूंगा, पचास साठ क्वेश्चन जितने भी हो जाएंगे ऋग्वैदिक पीरियड एक ही वीडियो में ख़त्म कर दूंगा विथ डिटेल, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ना है मेरे भाई, ठीक है। चलो, तो ये पहला बम गिरता है फिफ्टी टू, ये थोड़ा बहुत वर्ल्ड हिस्ट्री से कह सकते हैं जो ऑप्शनल आता है <laughs> एक तरह से यूपीएससी में, उसका ही क्वेश्चन था, क्योंकि आपको एनसीईआरटीज़ वगैरह में मोस्टली नहीं मिलेगा, ठीक है। तो R S Agarwal ancient history जो आप पढ़ोगे स्पेशली। निम्नलिखित सभ्यताओं का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम कौन सा है? उत्तर से दक्षिण मतलब नॉर्थ से साउथ। तो देखो एस्टेक, माया, मोजिस्का, इंका, ठीक है। ये नॉर्थ अमेरिका से साउथ अमेरिका में सिविलाइजेशन बनी थी, एस्टेक, माया, मोजिस्का, इंका। तो आरओ में ये आया हुआ है, तो सोच सकते हो आरओ में हिस्ट्री कभी-कभी ऐसे बाउंसर फेंक देती है, ठीक है। तो ये नॉर्थ अमेरिका के, ये जो नॉर्थ अमेरिका में कंट्री है, एल सल्वाडोर, गुटेमाला, हॉन्डुरस, ठीक है, इन सब में थी ये सिविलाइजेशन, ठीक है। चलो, तो 53 कह रहा है क्लासिकी संस्कृत में आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है? तो देखो आर्य का मतलब होता है एक उत्तम व्यक्ति, अच्छे आदर्श वाला, है ना, उसको बोलते हैं आर्य, अच्छे आदर्श वाला, एक उत्तम व्यक्ति, ठीक है। तो आस्तिक, इन सबको आर्य बोलते हैं, ठीक है। चलो, तो 57 कह रहा है ऋग्वेद क्या है? तो देखिए ऋ से ऋषि, तो ऋषि का काम क्या है? मंत्र पढ़ना। तो ऋग्वेद स्रोतों का संकलन है। स्रोतों मतलब बहुत सारे मंत्र हैं इसमें, है ना। एक हज़ार अट्ठाईस मंत्र हैं, जिसमें इंद्रदेव के लिए ढाई सौ और दूसरे नंबर पे है अग्नि देवता, उनके लिए दो सौ, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा इंद्र के लिए है, फिर अग्नि देवता के लिए मंत्र, याद रखिएगा इसको। चलिए फिर कह रहे गोपाथ ब्राह्मण संबंधित। देखो था से अथर्व, था था था, तो गोपाथ ब्राह्मण संबंध है अथर्व से, गोपाथ अथर्व, ठीक है। गोपाथ ब्राह्मण किससे संबंध है? अथर्ववेद से, ठीक है। स्रोतों का संकलन है ऋग्वेद, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। तो 55 कह रहा है त्राई क्या होता है? देखो त्राई का बहुत महत्व है, हिंदू रिलीजन में भी, बुद्धिज्म में भी, जैनिज्म में भी। हिंदुओं में त्राई का मतलब होता है तीन वेद। कौन से तीन वेद? यजुर्वेद, ऋग्वेद, सामवेद, ठीक। अथर्व को हटा दो तो बन गया वेदात्राई। बुद्ध धर्म में आपने सुना होगा थ्री रत्नास, तो वो है धर्म, संघ और बुद्ध, युद्ध नहीं, धर्म, संघ, बुद्ध, इन तीनों से मिलके बनता है क्या? त्रिरत्नास। ऐसे ही आपने थ्री ज्वेल्स सुना होगा जैनिज्म में, वो क्या है? Right faith, right action, right conduct, मतलब सही देखो, सही पे भरोसा रखो और सही चीज़ें करो, है ना। तो तीनों ही में त्राई है, इसका मतलब याद रखना, ठीक है। त्राई का मतलब तीन वेद, अथर्ववेद को हटा दो, बाकी तीन वेद। कह रहे हैं निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो देखो सामवेद जो है वो ऋग्वेद पे ही आधारित है। सामवेद किस पे आधारित है? ऋग्वेद पे ही आधारित है।
सिक्सटी कह रहा है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले? तो लौह धातु के प्रमाण मिले अतरंजी खेड़ा से। कहाँ से मिले? अतरंजी खेड़ा, और ये है उत्तर प्रदेश में। अब देखो लौह धातु का यूज क्या हड़प्पन ने करा था? नहीं करा, वो लोग कॉपर का यूज करते थे, तांबे का। लोहे का यूज शुरू करा आर्यन ने। कितने? आर्यन। और आर्यन का मतलब होता है अच्छे लोग, अच्छा नेचर, उच्च व्यक्ति, ठीक है। चले अब ये चार वेद है, इन चारों के नाम देखिए, मैं बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूँ आपकी। तो आपने पढ़ा है बचपन में री से ऋषि, तो ऋषियों का काम क्या होता है भाई? मंत्र पढ़ना और प्रार्थनाएं करना। तो ऋग्वेद का मतलब है स्रोत एवं प्रार्थनाएं, ठीक है, स्रोत एवं प्रार्थनाएं। या से यजुर, यजुर्वेद है और या से यज्ञ होता है। तो यजुर्वेद में जो यज्ञ कर्मकांड दिए होते हैं तो ये यजुर्वेद में आ गया। ये किसमें आ गया? यजुर्वेद में आ गया, ठीक है। सा से सामवेद और सा से संगीत, है ना, तो सामवेद में संगीतम स्रोत ये सब दिया है। अथर्ववेद बच गया तो ये तंत्र मंत्र वशीकरण ये सब इसमें आता है, तंत्र मंत्र वशीकरण, आयुर्वेद, है ना, ये जो आप मेडिसिन वगैरह, ये अथर्ववेद से ही निकला है। तो याद रहेगा ना, ऋषि से ऋषि, ऋषियों का काम है मंत्र पढ़ना। या से यज्ञ, तो यजुर्वेद में कर्मकांड वगैरह, मतलब जो कर्मकांड होते हैं वो यजुर्वेद। शाह से संगीत तो सामवेद में संगीत, अथर्ववेद कर्मकांड और तंत्र मंत्र, ठीक है। अब क्वेश्चन 61 कह रहा है उपनिषद। तो देखो उपनिषद जो है वो पुस्तकें फिलॉसफी पे रिलेटेड, मतलब दर्शन शास्त्र। तो उपनिषद पुस्तकें हैं दर्शन पर, किसमें है? दर्शन के बारे में, मतलब आत्मा का मिलन परमात्मा से कैसा होगा, है ना, परमात्मा क्या है, ये सब, ठीक है। उपनिषदों का मुख्य विषय है क्या? फिर अगेन 62 का बी ऑप्शन, दर्शन, ठीक है। क्वेश्चन 63 कह रहा है निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष, तो देखो मोक्ष, आत्मा, परमात्मा, ये सब उपनिषद में है, फिलॉसफी, दर्शन, ठीक है, तो उपनिषद हो गया। 64 कह रहा है अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में? तो देखो नचिकेता और यमराज का जो संवाद है वो आपका कठोपनिषद में है। किसमें? कठोपनिषद, दोनों लोग आपस में वार्ता कर रहे हैं, है ना, यमराज आते हैं जब उनको लेने, तो कठोपनिषद। 69 कह रहा है वैदिक नदी कुभा का स्थान कहाँ है? देखो कुभा, कुरमू, ये सब अफगानिस्तान में बहती है। काबुल नदी सुना होगा आप प्रेजेंट में, है ना, कुभा, कुरमू ये अफगानिस्तान में। गाइस एक चीज़ और, जो एंशिएंट में नदियां थी उनका पहले क्या नाम था और अब क्या नाम है, ये बहुत पूछता है, तो फटाक से ये चार्ट देख डालो एक बार। तो दोस्तों एंशिएंट की ये रिवरों के नाम बदल गए, इनको याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में। तो क्रूभू जो रिवर थी, क्रभु, ये कुर्रम हो गई है, कहाँ है? अफगानिस्तान में, क्रभु। और कुभा काबुल, कुभा जो है अब उसका नाम क्या हो गया? काबुल। वितत्सा झेलम का नाम था, वितत्सा किसका था? झेलम। अश्किनी जो है वो चेनाब है, अश्किनी कौन सी है? चेनाब। पुरुषनी रावी, सतुदरी सतलज, बी से बिपाशा, बी से व्यास, है ना। सदनीरा आपको गंडक, सदनीरा गंडक, ठीक है। और दुष्दती घग्गर, है ना, घग्गर क्या बोलते हैं? दुष्दती भी बोलते हैं, सरस्वती भी बोलते हैं।
गोमती गोमल हो गई, ठीक है, सिंधु की सिंध हो गई, सरस्वती भी बोलते देखिए घग्गर को, बस ये याद रखने आपको मोटे मोटे, ठीक है। कौन कौन से? क्रूभु, कुबा, वितत्सा, अश्किनी, पुरुषनी, सतुद्री, विपाशा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है गाइस, आता है एग्जाम में भाई, तो याद करना पड़ेगा इसको, ठीक है, दो तीन बार बोलोगे याद हो जाएगा। स्पेशली जो पांच रिवर पंजाब की हैं, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, ठीक है, तो चेनाब को अश्किनी, रावी को पुरुषनी, सतलज को सतुदरी, व्यास को विपाशा, ठीक है, याद रखिएगा। अब क्वेश्चन सेवेंटी जरा ट्राई करिए मैच करने का। तो देखो अभी बताया ना कूबा कौन सी रिवर थी, तो कूबा है काबुल की, कूबा काबुल, ठीक है। पुरुषनी तो पुरुषनी है रावी, पुरुषनी कौन सी है? रावी, ठीक है। सदनीरा कौन सी है, तो सदनीरा आपकी कौन सी रिवर है, तो सदनीरा है आपकी गंडक रिवर, कौन सी है? गंडक। और सतुदरी जो है वो सतलज है, सतुदरी कौन सी है? सतलज है, तो ठीक है, इसको याद रखिएगा, आता है एग्जाम में। अब कह रहा उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, तो उपनिषद काल में जो राजा थे अश्वपति वो शासक थे के के के, कहाँ के? के के के, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स कह रहा है भाई इसको सही क्रम में सेट करो। तो देखो पहले वैदिक संहिताएं आती हैं ना, फिर ब्राह्मण होते हैं, फिर अरण्यका होते हैं, फिर उपनिषद होता है। सही क्रम ये है। कौन कौन सी वैदिक संहिता है? ब्राह्मण, अरण्यका, उपनिषद, मतलब ऑप्शन ए हो गया इसका। कौन सा ऑप्शन ए हो गया? सेवेंटी वन कह रहा है निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता है? तो आपने बृहस्पति भगवान सुना होगा, है ना, तो पिक्चरों में भी देखा, बृहस्पति जो है वो देवताओं के गुरु हैं, ठीक है, तो बृहस्पति हो गया। तो देखो क्वेश्चन रिपीट हुआ। सिक्सटी सेवन, वैदिक नदी अश्किनी, तो अभी बताया ना अश्किनी किसको बोलते थे? चेनाब को बोलते थे। किसको बोलते थे? चेनाब। अब एक बार आप व्यास, रावी और झेलम, इसका नाम जरा कमेंट बॉक्स में बताओ अगर पढ़ के याद हो तो, ठीक है भाई। देखो पार्टिसिपेट करोगे तभी होगा, खाली फ़ोन देख के ऐसे दीवार से टेक लेके बैठने से कुछ नहीं होगा भाई, करना पड़ेगा अगर समीक्षा अधिकारी बनना है, पीसीएस बनना है तो करना पड़ेगा, ठीक है। चलो सिक्सटी एट, ऋग्वेद में निम्नलिखित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध से? तो अभी बताया ना कूबा और क्रूमू, ठीक है, कूबा और कुरमू याद रखिएगा। ऋग्वैदिक काल में निष्क, तो देखो निष्क का मतलब था गला, है ना, गले के जो आभूषण थे उसको बोलते थे निष्क, ठीक है, याद रखिएगा। और बाद में यही निष्का जो है ग्रीक के टाइम में फिर क्वाइन बन जाएंगे, ठीक है। चलो प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे, तो जो आभूषण थे स्वर्ण के उसको निशाका बोलते थे, ठीक है, स्वर्ण आभूषण को निशाका बोलते थे। आप कह रहे हैं सेवेंटी फोर बगोस कोई महत्वपूर्ण है, तो देखिए बोगास कोई ये जो एक इंस्क्रिप्शन है, मतलब पत्थरों पे लिखा हुआ है देवताओं का नाम, ईरान से ये मिला है हमें, ठीक है। तो यहाँ से प्राप्त अभिलेखों में वैदिक देवताओं एवं देवियों का नामोल्लेख प्राप्त होता है, और ये कहाँ पे है? ईरान में है। कहाँ पे है? ईरान में है, ठीक है। सेवेंटी फाइव कह रहा है निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? तो बोगास कोई, ठीक है, अभी बताया बोगास कोई, ऑप्शन सी हो गया।
एट्टी कह रहा है गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ है। तो देखो गोत्र सबका प्रवचन हुआ है ऋग्वेद से, है ना। हम सबका कुछ गोत्र होता है, जैसे मेरा कश्यप गोत्र है ना, ऐसे। तो ऋग्वेद, ठीक है, ऋग्वेद से हुआ है। ऋग्वेद काल में जनता निम्नलिखित में से किसे मुख्यतः किसमें विश्वास रखती थी? तो देखो जनता किसमें रखती थी? बहुत सारे देवी देवता को पूछती थी ना, पर यहाँ तो है नहीं वो ऑप्शन। यहाँ है बलि एवं कर्मकांड, है ना, कर्मकांड पे ज़्यादा विश्वास रखती थी, क्योंकि मूर्ति पूजा तो बुद्धिज्म में आएगी बाद में, बौद्ध लोग लाएंगे। एक ईश्वरवाद तो है नहीं, देवी पूजा भी नहीं है, वो तो क्योंकि हड़प्पा लोग करते थे। तो बलि एवं कर्मकांड ऑप्शन डी हो गया। अब क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स कह रहा है चौदहवीं सदी पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवी देवताओं का नाम है। तो अभी बताया कहाँ, बिगासकोई, ठीक है, ये है कहाँ, ईरान में है, ठीक है, बोगासकोई। निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था? तो देखो आर्यों के आदि देश के बारे में बाल गंगाधर तिलक ने बताया था अपनी किताब में, ठीक है। और इन्होंने बताया था कि ये भैया उत्तरी ध्रुव मतलब नॉर्थ पोल से आए हैं, ठीक है, याद रखिएगा, बाल गंगाधर तिलक। 82 कह रहा है ऋग्वेद में निम्नलिखित प्रसिद्ध देश राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारों लड़ा गया था, है ना। तो ऋग्वेद में जो लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का नहीं पढ़ा आपने, दस बैटल ऑफ टेन किंग, ये दस राजाओं की एक भारत ट्राइब थी, उससे मतलब युद्ध हुआ था, भारत ट्राइब जीत गई थी। तो ये थी पुरुषनी, कहाँ पुरुषनी, और पुरुषनी कौन सी नदी है? रावी नदी है। कौन सी नदी है? रावी। अष्टकनी कौन सी है? चेनाब। बिपाशा ब्यास, सरस्वती घग्गर, ठीक है। अब तो सरस्वती मतलब नदी घग्गर गायब हो गई है। निम्नलिखित में से किस नदी को ऋग्वेद में मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा, तो देखो सरस्वती माता को माता कहते हैं, तो मातेतमा सरस्वती मतलब घग्गर नदी, तो मातेतमा, देवीतमा, नदीतमा, ये सरस्वती नदी थी, ठीक है। प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन कृषि था। क्या था? कृषि। तो आर्य जो थे मेनली कृषि पे डिपेंड थे, तो 84 का ऑप्शन ए हो गया। चलिए क्वेश्चन 78 कह रहा है जिस ग्रंथ में पुरुष मेध का उल्लेख हुआ है, तो देखो पुरुष मेध का जिस ग्रंथ में उल्लेख हुआ है वो है शतपथ ब्राह्मण। कौन सा? शतपथ ब्राह्मण। 79 कह रहा है उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किसको आर्य संस्कृति का ध्रुव माना जाता था? ध्रुव मतलब यहाँ तक आर्य संस्कृति बहुत फैली हुई थी, है ना, तो वो थी अंग और मगध। अंग और मगध याद रखिएगा, अंग तक और इधर मगध, बिहार में अंग वेस्ट बंगाल तक पड़ेगा जाके, ठीक है। 84 कह रहा है, अभी बता दिए मैंने आपको कृषि पर डिपेंड थे। 85 कह रहा है ऋग्वेद में उल्लेखित यव शब्द किस कृषि, तो देखो यव जो है वो जौ को कहते थे। यव को क्या कहते थे? जौ। गेहूं को गोधूम कहते थे, यव को गेहूं को गोधूम, और यव का मतलब होता है जौ, ठीक है। अब 86 कह रहा है किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है? तो देखो अथर्व वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया। अब देखो सभा समिति एक और होती थी विधाता, है ना।
अब देखिए, सभा में बड़े बड़े लोग होते थे, एल्डरली मतलब जो बुजुर्ग होते थे। तो आज भी आप देखोगे जहाँ बुजुर्ग होते हैं, लेडीज़ वहाँ अच्छे घरों की जो होती हैं, मतलब सभ्य संस्कारों वाली, वो वहाँ नहीं जाती हैं। अब आजकल की मॉडर्न वुमन की तो बात छोड़ो, वो तो मार शॉर्ट्स में भी चली जाएंगी। तो इसलिए सभा को लेडीज़ मतलब औरतें, वुमन अटेंड नहीं करती थी। समिति और विधाता को वुमन अटेंड करती थी, मतलब सोसाइटी में इक्वालिटी थी तब, है ना। मतलब ये नहीं था कि भैया औरतों को राइट नहीं मिलते थे, वो मिलते थे, ठीक है। तो अब फिलहाल आपको ये याद रखना है, सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थी। सभा को लेडीज़ अटेंड नहीं करती थी, समिति को करती थी, ठीक है। आयुर्वेद अर्थात जीवन के विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है, तो ये मिलता है हमें अथर्ववेद से। कहाँ से मिलता है? अथर्ववेद। तो 87 का डी हो गया। अब क्वेश्चन 92 कह रहा है कि इंद्र जी किसके देवता है, मतलब झंझावत के देवता थे, पापियों को दंड देते थे, या नैतिक आचार संहिता के संरक्षक, या वर्षा के देवता। तो झंझावत मतलब गॉड ऑफ थंडर, वो ये वाले थंडर नहीं, और वर्षा के देवता, ठीक है। तो इंद्र जी झंझावत के देवता थे और वर्षा के देवता थे। अब कह रहे हैं एट्टी एट ऋग्वैदिक धर्म था, तो ऋग्वैदिक धर्म था बहुदेववादी। कैसा था? बहुदेव। भाई इंद्र जी की भी पूजा हो रही है, अग्नि जी की भी पूजा हो रही है, सरस्वती माता की भी हो रही है, बहुत चीज़ों की होती है, ठीक है। नेचर में सबकी होती थी, प्रकृति की। 89 कह रहा है सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त, तो अभी बताया था लास्ट क्वेश्चन में सर्वाधिक जो वैदिक स्रोत है वो इंद्र जी के लिए 1028, उसके बाद अग्नि आती है, ठीक है। चलो 93 कह रहा है 800 से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जोड़ा है? तो ये ब्राह्मण युग से जोड़ा है। किससे जोड़ा है? ब्राह्मण युग से। डैश सातवाहन शासकों के इतिहास की जानकारी के लिए अधिक विश्वसनीय माना जाता है। तो देखो मत्स्य पुराण, किसको? मत्स्य पुराण से हमें जानकारी मिलती है आंध्राज में जो सातवाहन रूल करते थे उनके बारे में, ठीक है। तो मत्स्य पुराण याद रखिएगा। अब क्वेश्चन 90 देखो, ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र, तो इसमें देखो कहीं इंद्र जी का नाम है, नहीं है तो अग्नि हो गया दूसरे नंबर पे, ठीक है, तो ऑप्शन ए हो गया। निम्नलिखित में से ऋग्वेद में युद्ध देवता समझा जाता है, तो युद्ध देवता कौन है? इंद्र है, तो 91 का क्या हो गया? बी हो गया, ठीक है। अब 95 कह रहा है गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिला है? तो देखो गायत्री मंत्र हमें कहाँ से मिला है? गायत्री मंत्र मिला है हमें ऋग्वेद से, ठीक है। जैसे क्या होता है गायत्री मंत्र, ओम भूर भूर स्वाहा, है ना, तो ये हमें मिला है ऋग्वेद से, ठीक है। सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मनवंतर, वांसुनाचार्य, ये संकेतक हैं किसके? पुराणों के, है ना, ये सब पुराणों में मेंशन है, पुराणों के संकेतक हैं। 97 कह रहा है पुराणों की संख्या कितनी है? तो देखिए हमारे हिंदू धर्म में 18 पुराण है, मत्स्य पुराण, विष्णु पुराण, ये सब करके 18 पुराण है। आप पढ़िए उनको, मज़ा आ जाएगी।
महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती है? तो महाभारत जय संहिता के रूप में मानी जाती है। किसमें विजय हुई तो जय संहिता, याद रखिएगा। 103 कह रहा है अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित? तो देखो जंद अवेस्ता सुना होगा, ये ईरान में मिला है, जैसे यहाँ ऋग्वेद है ना, ऐसे ही वहाँ अवेस्ता है, तो ये ईरान से है, ठीक है। वैदिक काल में किस जानवर को अघन्या माना जाता था? तो गाय को अघन्या मानते थे। किसको? गाय को, याद रखिएगा। 104 का सी हो गया। अब 99 में कह रहा है कौन से पुराण से मौर्यों के इतिहास के बारे में पता चलता है? तो विष्णु पुराण से मौर्यों के बारे में पता चलता है, और मत्स्य पुराण से आंध्राज मतलब सातवाहना के बारे में। तो याद रखिएगा मौर्यों का इतिहास विष्णु पुराण। ऐसे भी याद रख कर सकते हो कि चंद्रगुप्त जो उनके वो थे चाणक्य, उसको विष्णुगुप्त कहते थे, तो विष्णुगुप्त के नाम पे विष्णु पुराण लिंक कर सकते हो ऐसे करके, ठीक है। हंड्रेड कह रहा है सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया? तो सत्यमेव जयते लिया है मुंडकोपनिषद। कैसे मुंडकोपनिषद? ये तो भैया सबको पता होगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई ये। 105 कह रहा है ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्नलिखित में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति पर? तो देखो आपके पास जितनी ज़्यादा गायें होंगी उतना ही ज़्यादा आपको रिच समझा जाएगा। इवन गायों में, गाँव में भी देख रहे हो आजकल यही है, मतलब अभी भी यही चलता है, जिसके पास जितनी गाय भैंस वो उतना रिच ट्रीट किया जाता है, ठीक है। अब ये तो बुद्ध के बारे में ही हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, तो हम अभी सिर्फ और सिर्फ वैदिक करेंगे। चलिए तो हम देखते हैं अब क्वेश्चन 101, ऋग्वेद की मूल लिपि क्या थी? तो ऋग्वेद की मूल लिपि थी ब्राह्मी, ये याद रखना, देवनागरी नहीं थी, क्या थी? ब्राह्मी थी। कौन सी थी? ब्राह्मी थी। अब देखो वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध किससे है? तो वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध आपका ऋग्वेद से है। किससे है? ऋग्वेद से, याद रखिएगा, ठीक है। तो वैदिक कर्मकांड में ऋग्वेद होता का संबंध किससे है? ऋग्वेद। ऋग होता मतलब समझ लो जो ऑफर करता है, मतलब जो मंत्रों को पढ़ता है, है ना, उसी को बोलते हैं होता। जैसे आप देख लो पंडित जी आते हैं यज्ञ करते हैं, तो ऋग्वेद में, ठीक है। तो गाइज ये थे वैदिक लिटरेचर के क्वेश्चन, मतलब वैदिक एज, वैदिक पीरियड के क्वेश्चन खत्म हो गए। अब कल से हम लोग बुद्धिज्म पे आ जाएंगे, फिर जैनिज्म करेंगे, फिर महाजनपद, ऐसे करके क्रोनोलॉजी चल रही है। हिस्ट्री की क्रोनोलॉजी पता है ना आपको भाई, पहले पत्थरों का एरा, फिर वैदिक पीरियड, नहीं पत्थरों का पीरियड, फिर आपका हड़प्पा सभ्यता, फिर वैदिक पीरियड, फिर लेटर वैदिक पीरियड, फिर आपका क्या आता है बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, फिर मौर्य पीरियड है ना, फिर मौर्य में भी हर्यका डायनेस्टी, फिर नंदा, फिर आपका मौर्य, शुंग, है ना, ये सब अभी पढ़ा दूंगा आपको। चिल करो गाइस, जो चल रहा है इसको अच्छे से करते रहो। चलो बाय बाय, टेक केयर।